Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I.
Movie की शुरुआत में साउथ अमेरिका की कंट्री अर्जेंटीना का एक शहर ब्यूनस आयर्स के एयरपोर्ट पर यहाँ एक एयर होस्टेस है जिसका नाम एब्रिल है। वो चेकिंग के लिए रिसेप्शन की तरफ बढ़ रही है, लेकिन चेकिंग के बाद एब्रिल एक काउंटर पर जाकर गाना सुनने लगती है। तभी वो देखती है कि उसके पास एक और आदमी आता है जिसका नाम मैनुअल है। मैनुअल वहाँ आकर सॉन्ग सुनने लगता है। एब्रिल सॉन्ग को प्ले नहीं कर पा रही थी तो मैनुअल एब्रिल की सॉन्ग सिलेक्शन में हेल्प कर देता है और इसके बाद में ये दोनों एक दूसरे को स्माइल पास करते हैं। इन दोनों को ये नहीं पता था कि इनकी बिना बात की हुई ये छोटी सी मीटिंग इनकी जिंदगी को कैसे पूरी तरह से बदल के रख देगी। The red thread जो इस मूवी का नाम है, इसका मतलब है आप कहीं भी पैदा हो या फिर कहीं भी रहें, किस्मत की डोर आपको अगर मिलाने में लग जाए तो फिर उसको कोई भी नहीं रोक सकता। इस डोर को या तो आप छोटा कर सकते हो या फिर इसको लंबा कर सकते हो, पर आप इसे कभी तोड़ नहीं सकते। किस्मत अगर आपको मिलाने पर उतारू हो जाए तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको मिलने से नहीं रोक सकती। अगले सीन में हम देखते हैं मैनुअल के पास वो एयर होस्टेस जिसका नाम एब्रिल है, वो एक छोटे से बच्चे को अपने साथ में लाती है और मैनुअल से कहती है ये सीट इस बच्चे की है, लेकिन वो बच्चा कहता है कि मैं विंडो सीट प्रेफर करता हूँ। एब्रिल मैनुअल को बताती है कि ये बच्चा अपने पेरेंट्स के बिना जर्नी कर रहा है और इसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर है, इसलिए तुम इसका ध्यान रखना और इसको किसी भी चीज की जरूरत पड़े तो मुझे बुला लेना। फिर एब्रिल की फ्रेंड एब्रिल को बताती है कि हमारी एक एयर होस्टेस को कल ड्रिंक करने की वजह से सस्पेंड कर दिया गया है। तो एब्रिल कहती है कि मुझे हेडेक की टेबलेट दो और ये सब बकवास मत करो। एब्रिल की फ्रेंड उसे हेडेक की टेबलेट देती है। अब फ्लाइट को टेक ऑफ किए हुए काफी टाइम हो चुका होता है और अब मैनुअल एब्रिल के अकेले होने का वेट करता है और जब उसकी एयर होस्टेस वहाँ से जाती है तो वो एब्रिल के पास चला जाता है। एब्रिल पूछती है क्या तुम्हें नींद नहीं आ रही है? तो मैनुअल कहता है कि मुझे फ्लाइट की जर्नी से बहुत डर लगता है। तो एब्रिल पूछती है कि तुम आज ट्रेवल क्यों कर रहे हो, बिजनेस के लिए या प्लेजर के लिए? तो मैनुअल कहता है कि मेरे लिए बिजनेस और प्लेजर दोनों एक ही जैसी चीज है। वो एब्रिल को बताता है क्योंकि मैं इनोलॉजिस्ट हूँ और मैं वाइन बनाने में एक्सपर्ट हूँ और मेरे वाइन बनाने का बिजनेस है। इस बात पर एब्रिल थोड़ा मुस्कुरा देती है और वो देखती है कि उसके पास में ही उसकी एक को एयर होस्टेस अपने किसी फ्रेंड के साथ रोमांटिक हो रही थी, जिसे देखकर वो दोनों एक दूसरे के सामने स्माइल पास करते हैं। ये दोनों मिलकर कुछ देर और बातें करते हैं। तभी फ्लाइट में एक जर्क आता है तो मैनुअल पूछता है कि क्या ये नॉर्मल है? तो एब्रिल कहती है हाँ बिल्कुल नॉर्मल है, फ्लाइट में ऐसा होता रहता है। तो मैनुअल एब्रिल को इशारे में कहता है क्या हम दोनों भी ऐसा करें तो वो भी नॉर्मल होगा। तभी वो एयर होस्टेस जो अंदर अपने फ्रेंड के साथ रोमांटिक हो रही थी वो बाहर आ जाती है। तो फिर मैनुअल वहाँ से चला जाता है और एब्रिल अपनी जगह पर बैठ जाती है। फिर थोड़ी देर बाद वो देखता है कि दूसरी एयर होस्टेस वहाँ से चली गई है। तो मैनुअल फिर से एब्रिल के पास जाता है। एब्रिल कहती है कि यहाँ पर बार बार मत आओ, कोई तुम्हें देख लेगा और मुझे काम भी करना है। तो मैनुअल उसको पूछता है कि तुम्हारी बॉडी पर टैटूज कैसे हैं? तो एब्रिल अपनी बॉडी पर बने हुए टैटूज मैनुअल को दिखाती है। एक टैटू को देखते हुए वो कहती है कि ये मेरे एक्स बॉयफ्रेंड की निशानी है और एक टैटू एब्रिल के थाइस पर बना होता है, वो मैनुअल को उसे भी दिखाती है। इसके बाद एब्रिल मैनुअल को अपनी सीट पर जाने के लिए कहती है, लेकिन किस्मत की डोर इन दोनों को मिलाने में जुटी थी। तभी वहाँ पर फ्लाइट में एक और जर्क आता है और ये दोनों एक दूसरे से वापस टकरा जाते हैं और अब एक दूसरे को बिल्कुल भी रेजिस्ट नहीं कर पाते और दोनों मिलकर यहाँ पर किस करते हैं। इसके बाद मैनुअल अप्रैल से कहता है कि फ्लाइट लैंड होने के बाद क्या तुम मेरे साथ लंच करोगी? तो अप्रैल कहती है कि मैं तुम्हारा वेट करूंगी, तो मुझे कस्टम क्लियरेंस के बाद में मिलना। इसके बाद मैनुअल वहाँ से चला जाता है। फ्लाइट लैंड करती है। मैनुअल और अप्रैल दोनों ही बाहर मिलने के लिए एक्साइटेड थे। अब अप्रैल की सारी फ्रेंड चली जाती हैं और अप्रैल मैनुअल के क्लियरेंस का वेट करती है और उसको लाइन में खड़ा हुआ देखती है। लेकिन किस्मत ने यहाँ पर फिर एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया और यहाँ एयरपोर्ट पर कस्टम में बहुत बड़ा इशू हो जाता है, इसीलिए यहाँ पर सबका क्लियरेंस थोड़ी देर के लिए रोक दिया जाता है और सिक्योरिटी सभी पैसेंजर्स को वेट करने के लिए कहती है और किसी को भी क्लियर नहीं करती है, जिसकी वजह से अप्रैल मैनुअल का वेट करती रह जाती है और दोनों यहाँ पर नहीं मिल पाते। इन लोगों ने किसी भी तरह का फोन नंबर, ईमेल आईडी या कोई भी कांटेक्ट नहीं लिया था, जिसकी वजह से ये एक दूसरे से कांटेक्ट नहीं कर पाते और देखते ही देखते सात साल बीत जाते हैं। अब अप्रैल की शादी हो चुकी है। उसका हस्बैंड ब्रूनो जो एक म्यूजिकल रॉकस्टार है और इस हैप्पी कपल का एक तीन साल का बेटा है। अप्रैल अब मैनुअल को पूरी तरह से भूल चुकी है। वो अपने बेटे और अपने हस्बैंड के साथ बहुत खुश है। दूसरी तरफ मैनुअल की भी शादी हो चुकी है। उसकी वाइफ लॉरा एक फेमस प्रोफेशनल फोटोग्राफर है और इस हैप्पी कपल की भी एक डॉटर है। मैनुअल की वाइफ मैनुअल को हद से ज्यादा प्यार करती है। ठीक उसी तरह अप्रैल का हस्बैंड भी अप्रैल को बहुत प्यार करता है और अप्रैल का हस्बैंड ब्रूनो एक रॉक स्टार है, इसलिए ब्रूनो को भी काफी जर्नी करनी पड़ती थी, इसलिए ब्रूनो और अप्रैल अलग अलग फ्लाइट्स में घूमा करते थे। आज ये दोनों मिलकर फिर अलग अलग फ्लाइट ले रहे हैं। अप्रैल और ब्रूनो दोनों एक दूसरे से अलग नहीं होना चाहते, इसलिए इनको काम की वजह से अलग अलग निकलना पड़ता है। अप्रैल कोलंबिया के एक शहर कार्टाजीना के लिए निकल जाती है, लेकिन किस्मत का धागा अप्रैल को आखिर मैनुअल से बांधना चाहता था और इधर मैनुअल भी कोलंबिया के इसी शहर में आने के लिए रवाना हो जाता है। कोलंबिया में लैंड होने के बाद में अप्रैल और अप्रैल की फ्रेंड उसके कैप्टन के साथ होटल में अपनी बुकिंग करवा ही रही थी, तभी वो देखती है कि उसी होटल में रिसेप्शन पर मैनुअल भी बुकिंग करवाने आया हुआ है और किस्मत की डोर ने इनको एक बार फिर सात साल बाद अपने सामने लाकर खड़ा कर दिया। अप्रैल मैनुअल से बिना बात किए हुए वहां से जाने लगती है, तो मैनुअल उसके पीछे जाकर अप्रैल से बात करता है और कहता है कि भूल गई क्या? लेकिन अप्रैल कहती है कि नहीं, जानती हूँ तुम इनोलॉजिस्ट हो ना, जो वाइन का बिजनेस करते हो, मुझे पूरी तरह से याद है। फिर अब वहाँ से जाने लगती है, तो मैनुअल कहता है कि तुम ऐसे नहीं जा सकती, हमने एक दूसरे को बहुत ढूंढा था लेकिन हम एक दूसरे को नहीं मिल पाए, कम से कम अब ऊपर रूफटॉप रेस्टोरेंट में चल के मेरे साथ लंच तो करना बनता है। इंसिस्ट करने पर अप्रैल एग्री हो जाती है और मैनुअल के साथ रूफटॉप रेस्टोरेंट में लंच करने के लिए ऊपर चली जाती है। अप्रैल कहती है कि मैं एयरपोर्ट पर पाँच घंटे तक वेट करती रही लेकिन तुम नहीं आए। तो मैनुअल कहता है कि मेरा उस शाम कस्टम क्लियरेंस हुआ ही नहीं था, इसलिए मैं एयरपोर्ट से बाहर ही नहीं आ पाया। फिर ये दोनों एक टेबल पर जाते हैं और लंच का ऑर्डर करते हैं। अब अप्रैल अपने हस्बैंड और अपने बेटे के साथ बात करना चाहती है, तो वो देखती है कि यहाँ पर मोबाइल का नेटवर्क प्रॉपर नहीं आता। फिर अप्रैल अपने हस्बैंड ब्रूनो और अपने सन फेलिक्स की फोटो मैनुअल को दिखाती है और मैनुअल भी अपनी वाइफ की फोटो दिखाता है और वो कहती है कि आखिर तुम्हें तुम्हारा प्यार मिल ही गया। तो मैनुअल कहता है कि ये प्यार हम दोनों के बीच में भी हो सकता था, क्या तुम इसके बारे में नहीं सोचती हो? अप्रैल कहती है कि नहीं, जो चीजें नहीं हुई हैं उनके बारे में मैं कभी नहीं सोचती हूँ। मैनुअल कहता है कि मुझे विश्वास नहीं होता कि मुझे उस टाइम तुमसे प्यार हो गया था।
अप्रैल कहती है कि सिर्फ एक किस करने से तुम्हें प्यार कैसे हो गया, और वो कहती है कि अब मुझे जाना पड़ेगा, मेरे कैप्टन फ्रेंड की बर्थडे पार्टी है और मुझे पार्टी के लिए तैयार होना है। और अप्रैल थैंक यू कहकर वहाँ से निकल जाती है। अपने होटल रूम में जाकर अपने हस्बैंड और अपने बेटे से बात करती है। तभी वहाँ पर उसकी फ्रेंड और उसकी को एयर होस्टेस आ जाती है और वो अप्रैल को मैनुअल के बारे में पूछती है। अप्रैल उसे बताती है कि अब तो वो शादीशुदा है, अब उसका एक बच्चा भी है और एक बहुत खूबसूरत सी वाइफ भी है, और कहती है कि ये सब छोड़ो, कैप्टन की बर्थडे पार्टी का टाइम हो गया है, जल्दी से रेडी हो जाओ, हमें चलना चाहिए। दूसरी तरफ मैनुअल अपने रूम में बैठे अपनी वाइफ से लैपटॉप पर बात करता है और थोड़ी देर बाद में बोर होने की वजह से होटल की छत पे आ जाता है। यहाँ से वो देखता है कि अप्रैल अपने कैप्टन फ्रेंड की बर्थडे पार्टी में खूब एंजॉय कर रही है। अप्रैल मैनुअल को बाहर खड़ा देखती है तो उसे अंदर बुला लेती है और यहाँ पर डीजे कह रहा होता है कि सब अपना अपना पार्टनर चूज कर लें, सबको यहाँ पर कपल डांस करना है। तो अप्रैल मैनुअल का हाथ पकड़कर डांस फ्लोर पर ले जाती है और वो उसके साथ डांस करने लगती है। एक किस्मत की डोर ही है जो इनको बार-बार दूर जाने के बाद भी करीब लाए जा रही है। दूर जाने के बावजूद भी आपका किसी खास आदमी से बार-बार मिलना डेस्टिनी ही कहा जाएगा। यही तो इस मूवी का नाम है, the red thread, जो हमें एक दूसरे से बांधे रखता है और एक दूसरे की तरफ खींचता है और एक दूसरे से दूर भी ले जाता है। लेकिन ये डोर कभी टूटती नहीं, कभी ना कभी कहीं ना कहीं जिनको मिलना होता है वो मिल ही जाते हैं। ठीक ऐसा ही अप्रैल और मैनुअल के साथ हो रहा था। डांस करने के बाद में ये दोनों होटल की छत पर चले जाते हैं और थोड़ी बातें करते हैं। मैनुअल अप्रैल से कहता है कि कल साइट सीइंग करने चलोगी क्या, लेकिन अप्रैल बिना कोई जवाब दिए मैनुअल को बाय कहकर जाने लगती है। जाने से पहले वो मैनुअल को गाल पर किस करती है तो मैनुअल उसे वापस किस करने लगता है। तभी वो दोनों कुछ ज्यादा क्लोज हो जाते हैं और एक दूसरे को किस करने लग जाते हैं, लेकिन जल्द ही अप्रैल पीछे हट जाती है। अगले दिन सुबह उठकर अप्रैल अपने हस्बैंड ब्रूनो और अपने बेटे फेलिक्स से लैपटॉप पर बात करती है, लेकिन यहाँ पर नेटवर्क कनेक्टिविटी का थोड़ा इशू था, इसलिए वो अपने हस्बैंड से बात नहीं कर पा रही थी। अप्रैल ने सोचा कि अब होटल में बोर होने और टीवी देखने से तो अच्छा है कि बाहर कहीं घूम आया जाए, और वो तैयार होती है और अपने रूम से बाहर निकल जाती है। वो अपनी फ्रेंड को साथ ले जाना चाहती थी, लेकिन वो देखती है कि उसकी फ्रेंड कैप्टन के साथ रोमांस कर रही है, तो खुशी-खुशी वो उन दोनों को अकेले छोड़कर खुद अकेले ही साइट सीइंग के लिए निकल जाती है। जाते समय अप्रैल देखती है कि मैनुअल अपनी वाइन की बोतल को एग्जीक्यूटिव्स को प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा है। मैनुअल अप्रैल के पास आकर पूछता है, क्या मैं तुम्हारी कोई हेल्प कर सकता हूँ? अप्रैल कहती है कि मुझे आर्ट फेयर में जाना है, लेकिन मैं मैप रीडिंग में इतनी अच्छी नहीं हूँ, मुझे नहीं पता कैसे जाऊँ। तो मैनुअल कहता है कि तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें लेकर चलता हूँ। अप्रैल कहती है नहीं, मैं अकेली जाऊंगी। तो फिर मैनुअल अकेला ही साइट सीइंग के लिए जाने लगता है, जिसको देखकर अप्रैल काफी इंप्रेस हो जाती है कि मैनुअल ने उसे किसी भी चीज के लिए फोर्स नहीं किया और अब मैनुअल के साथ साइट सीइंग के लिए चली जाती है। ये दोनों मिलकर काफी साइट सीइंग करते हैं और आर्ट फेयर में भी जाते हैं, जहाँ से ये लोग बहुत सारी चीजें खरीदते हैं। मैनुअल यहाँ से आर्ट रिंग खरीदता है जो वो अप्रैल को देना चाहता है। यहाँ पर काफी देर घूमने के बाद ये दोनों एक जगह दीवार पर जाकर बैठ जाते हैं और बातें करने लगते हैं। यहाँ पर अप्रैल मैनुअल से कहती है यहाँ पर कितना लिबरेटिंग फील होता है, और अब अप्रैल मैनुअल को किस करने लग जाती है और तभी यहाँ पर बारिश होने लग जाती है और ये दोनों उठकर एक टनल में चले जाते हैं। लेकिन अप्रैल अपने आप को रोकना नहीं चाहती थी, वो फिर से टनल के बाहर चली जाती है और बारिश को एंजॉय करने लगती है।
अब इनकी किस्मत इनको एक बार फिर से करीब ला रही थी। लाइफ में बारिश कोई प्लान नहीं कर सकता, चांसेस और मूवमेंट्स कोई प्लान नहीं कर सकता, ये सब किस्मत के खेल हैं। और इसी के चलते मैनुअल और एब्रिल एक दूसरे के साथ यहाँ पर इंटीमेट होने लग जाते हैं। अगली सुबह मैनुअल वही रिंग एब्रिल को गिफ्ट करता है जो वो आर्ट फेयर से लाया था। थोड़ी देर बाद मैनुअल की वाइफ का फोन आता है तो एब्रिल बड़े ध्यान से सुनती है। वो सुनती है कि मैनुअल अपनी वाइफ से कह रहा है कि मैं मीटिंग में बिजी हूँ, मुझे एक दो दिन और लग जाएंगे। वो अपनी वाइफ से झूठ बोल रहा होता है, जिसकी वजह से एब्रिल को ऐसा लगता है कि वो भी तो यही कर रही है और उसे थोड़ा गिल्टी फील होता है। मैनुअल एब्रिल से पूछता है कि तुम इतनी अपसेट क्यों हो, मैंने वाइफ का कॉल आंसर किया इसलिए तुम अपसेट हो गई हो क्या? एब्रिल कहती है कि नहीं, मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि तुम किसी और के साथ हो। तो मैनुअल कहता है कि तुम भी तो किसी और के साथ हो, तुम्हारा भी एक हस्बैंड है ना। एब्रिल कहती है कि यही तो प्रॉब्लम है, हम दोनों प्यार तो सच में किसी और से करते हैं और मुझे नहीं पता मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ। तो मैनुअल कहता है कि हमारा फ्यूचर है, हमारा चांस है। तो एब्रिल कहती है कि कोई चांस नहीं है, एक ही टाइम में मैं दो आदमियों से प्यार नहीं कर सकती और इसमें तुम भी कुछ नहीं कर सकते और मैं भी कुछ नहीं कर सकती। वो अपसेट होकर रोते रोते वहां से चली जाती है। रोते हुए एब्रिल अपने घर की तरफ निकल जाती है और मैनुअल भी अपने घर की तरफ उदास मन से चला जाता है। काफी दिन बीत जाते हैं। अब मैनुअल का मन अपने काम में भी नहीं लग रहा होता। वो बार बार फेसबुक पर एब्रिल की फोटो देखकर अपने आप को तसल्ली कर रहा होता है। थक हार कर मैनुअल अब एब्रिल को मैसेंजर पर मैसेज करता है कि अब मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, चलो मिलते हैं। एब्रिल इंस्टेंटली मैसेज पढ़ती है और कुछ सोचने के बाद वो रिप्लाई करती है कि नहीं, मैं तुमसे नहीं मिलना चाहती। जवाब को पढ़कर मैनुअल काफी डिसअपॉइंट हो जाता है और एब्रिल ने भी ये जवाब खुशी से नहीं लिखा था। उसे पता था कि वो मैनुअल से मिलती रहेगी तो चीजें ज्यादा बिगड़ जाएंगी, इसलिए उसने अपने आप को रोक लिया था। लेकिन किस्मत को तो शायद कुछ और ही मंजूर था। आज मैनुअल की वाइफ लॉरा, जो कि एक फेमस प्रोफेशनल फोटोग्राफर है, आज ब्रूनो जो कि एक रॉकस्टार है उसका फोटोशूट कर रही है और उसके साथ उसकी वाइफ भी आई है। ऐसे तो मैनुअल कभी भी अपनी वाइफ के फोटोशूट साइट पर नहीं जाता, लेकिन आज उसकी एक फ्लाइट कैंसिल हो गई है, इसलिए वो वहाँ पर आ गया है। और एक बार फिर से किस्मत ने एब्रिल और मैनुअल को एक ही जगह पर लाकर खड़ा कर दिया है। मैनुअल की वाइफ मैनुअल को एब्रिल और उसके हस्बैंड ब्रूनो से इंट्रोड्यूस करवाती है। उसे क्या पता था कि ये दोनों एक दूसरे को पहले से ही जानते हैं। ब्रूनो और लॉरा फोटोशूट में बिजी हो जाते हैं तो इधर मैनुअल और एब्रिल आपस में बात करने लगते हैं। एब्रिल पूछती है कि तुम यहाँ पर क्यों आए, मैंने तुम्हें मना किया था ना, मैं तुमसे नहीं मिलना चाहती। लेकिन मैनुअल कहाँ मानने वाला था। वो एब्रिल के साथ थोड़ा रोमांटिक होने लगता है। एब्रिल उसे रोक देती है तो मैनुअल कहता है कि यहाँ से कुछ भी एक्सक्यूज करके निकल जाते हैं, तुम मेरे साथ होटल चलो। ये सुनकर एब्रिल को थोड़ा गुस्सा आता है और वो वहाँ से चली जाती है। मैनुअल भी वहाँ से अपने होटल चला जाता है, लेकिन एब्रिल कभी खुद पर कंट्रोल नहीं था तो वो भी फाइनली मैनुअल के रूम में जाती है और उसके साथ इंटीमेट होती है। तभी वहाँ पर फोन रिंग करने लगता है और जब वो फोन पिक करती है तो उसे पता चलता है कि उसके फोन पर बीस मिस कॉल आए हुए हैं जो उसने पिक नहीं किए क्योंकि वो मैनुअल के साथ थी। आज वो अपने बेटे को स्कूल से पिक करने जाने वाली थी, लेकिन बीच में मैनुअल आ गया और वो उसके साथ रोमांटिक होने के चक्कर में अपने बच्चे को स्कूल से पिक करना भूल गई। उसकी टीचर ने एब्रिल को बहुत कॉल किए और फाइनली उसने फेलिक्स के डैड ब्रूनो को बुलाकर फेलिक्स को स्कूल से पिक करवाया। अब एब्रिल इस बात से बहुत डर जाती है कि वो मैनुअल के साथ टाइम स्पेंड करने के चक्कर में किस तरह से अपनी फैमिली को खतरे में डाल रही थी। अब एब्रिल रोते हुए अपने घर पर जाती है और घर जाकर एब्रिल अपने बेटे फेलिक्स को देखती है, वो सो रहा था। अब एब्रिल को अपनी गलती का एहसास होता है। दूसरी तरफ मैनुअल की वाइफ लॉरा फोटोशूट साइट पर उसकी ली हुई कुछ फोटोज मैनुअल को दिखाती है, जिसमें कुछ फोटोज मैनुअल और अब्रिल की भी थी और एक स्पेसिफिक फोटो को जूम करके दिखाती है जिसमें मैनुअल काफी इंटेंस होकर अब्रिल की तरफ देख रहा था। अब लॉरा एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर थी, वो किसी की भी फेस रीडिंग कर सकती थी, वो चेहरों पे आए इमोशंस को पढ़ लेती थी और उसे पता चल जाता है कि मैनुअल और अब्रिल के बीच अफेयर चल रहा है। तो वो लॉरा से कहता है कि मैं तुम्हें सब बताने वाला था। लॉरा कहती है कि क्या मतलब है बताने वाला था, मतलब तुम किसी और से मिले, तुम्हें प्यार हो गया और तुम उसके प्यार में पड़ गए और मेरा टाइम खत्म। तो मैनुअल कहता है कि देखो ऐसी चीजें कभी कभी हो जाती हैं। तो लॉरा कहती है कि मेरे साथ तो नहीं होती ऐसी चीजें, तुम्हारे साथ ही क्यों होती हैं, मुझसे ज्यादा प्यार करने वाली औरत तुम्हें जिंदगी में नहीं मिलेगी। और ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ अब्रिल भी अपने घर में बहुत दुखी होती है। वो न तो मैनुअल के साथ ओपनली रह सकती है और ना ही क्लियरली अपने हस्बैंड को उसके बारे में बता सकती है। वो अंदर ही अंदर घुट रही होती है। उसे बार बार परेशान और रोता हुआ देखकर उसका हस्बैंड ब्रूनो कहता है कि तुम बताओ तुम्हारे साथ क्या हुआ है, तुम इतनी परेशान क्यों रहती हो, तुम मुझे क्लियर बताती क्यों नहीं हो। बहुत ज्यादा इंसिस्ट करने के बाद अब्रिल कह देती है कि उसने झूठ बोला था। वो उस दिन उसके बेटे फेलिक्स को इसलिए लेने नहीं गई थी क्योंकि वो मैनुअल के साथ टाइम स्पेंड कर रही थी और काफी टाइम से उसके साथ रिलेशनशिप में है। ये सुनकर ब्रूनो शॉक्ड रह जाता है और वो कहती है कि मैं यहाँ से जा रही हूँ, मैं सब कुछ छोड़कर यहाँ से जा रही हूँ। तो ब्रूनो कहता है कि तुम्हें जहाँ जाना है जाओ, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, लेकिन मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा और ना ही फेलिक्स तुम्हें कभी माफ कर पाएगा। इस बात पर अब्रिल बहुत रोती है, लेकिन वो नहीं चाहते हुए भी अब घर को छोड़कर जा रही थी। वो टेक्स्ट करके मैनुअल को एयरपोर्ट पर बुलाती है और भारी मन से अपने हस्बैंड की तरफ देखते हुए टैक्सी में बैठ जाती है और हमेशा हमेशा के लिए मैनुअल के साथ रहने के लिए निकल जाती है। लेकिन तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। अब मैनुअल एयरपोर्ट पर पहुंच चुका है और रोते हुए अब्रिल भी एयरपोर्ट पर पहुंच जाती है। अब्रिल कार में बैठकर ही मैनुअल को देखकर बहुत रोती है। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए। वो अपने हस्बैंड और बेटे को छोड़कर आई है और मैनुअल के साथ नई जिंदगी शुरू करना चाहती है। ये वही सपना है जो उसने कई सालों पहले अपने हस्बैंड के साथ भी देखा था। अब वो नई खुशी की तलाश में अपनी सारी दुनिया छोड़कर निकल पड़ी है। बहुत हिम्मत जुटाकर अब्रिल मैनुअल को मैसेज करती है कि मैं आज तुमसे नहीं मिल सकती। अब्रिल मैनुअल को मैसेज पढ़ते हुए कार के अंदर से ही देखती है। वो डिसअपॉइंट होकर अपना फोन कोट की जेब में रख देता है और अब्रिल ड्राइवर से बोलती है कि चलो यहाँ से, और वो फिर से अपने घर की तरफ चली जाती है क्योंकि आखिर अब्रिल की किस्मत उसके हस्बैंड के साथ ही जुड़ी थी और साथ ही उसके बच्चे के साथ भी। अब फिर से किस्मत की डोर उसे उसकी फैमिली के पास वापस लाने का काम कर रही है। इसके बाद अब्रिल वापस अपने घर की तरफ एक झटके में मुड़ जाती है, की तरफ जाने का डिसाइड करती है। क्या वो मैनुअल से कभी मिलेगी, किसे पता। इसी के साथ ही ये मूवी आती है।